अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, स्वागत करता हूं आप सभी लोगों का मेरे चैनल Travel Guru Masood में। मैं आपका होस्ट और दोस्त मसूद आलम। आज मैं मुंबई पहुंच चुका हूं और ऑफिस पे पहुंच गया हूं। और अब जो है इमिग्रेशन से रिलेटेड लोगों की बहुत क्यूरीज, बहुत प्रॉब्लम, बहुत दिक्कतें चल रही हैं। इंशाल्लाह अब जो भी अपडेट्स आएंगे आपको सेम डे में अपडेट करूंगा। घर पे गया था मैं, करीबन 18 दिन रहा। 18 दिन के बाद से आज मुंबई पहुंचा हूं, ऑफिस पे आया हूं। और जो तरह की दिक्कतें आप लोगों को आ रही है इमिग्रेशन में, उसमें अगर कोई भी रियायत या कोई भी इंफॉर्मेशन, कोई भी अपडेट आएगी तो बिल्कुल आपको जो है सबसे पहले मिल जाएगा मेरे चैनल की तरफ से। आज मैं हाजिर हुआ हूँ कुछ सऊदी अरब के अपडेट्स लेके, कुछ इन्फॉर्मेशन लेके। सऊदी अरब में एक औरत को जो है ये कर दिया गया है, उसको डिटेन किया गया, उसको पकड़ा गया है। सऊदी नेशनल ही है वो, सऊदी नेशनल को पकड़ा गया है किसके लिए कि उस जो है मनी लॉन्ड्रिंग का केस था उसका। उसका जो हस्बैंड था वो भी अरबी था, सऊदी नहीं था, गैर सऊदी था, अरब कंट्री में किधर का था वो। तो ये दोनों मिलके मनी लॉन्ड्रिंग करते थे, इस केस में ये लोग पकड़े गए हैं। तो मैं इसमें और जो भी अपडेट्स आए हैं मंकी पॉक्स को लेके, हाउस ड्राइवर के जॉब में, और उनके ये क्या कोड रहेंगे, और एक वहाँ पे नोबेल प्राइज़ भी लड़की ने सऊदी का जो है हासिल किया है, तो इस सब के बारे में आज बातें करूँगा। ये सारे जो अपडेट जो न्यूज़ आए हैं, ये हर छोटी बड़ी न्यूज़ आप लोगों से आज शेयर करूँगा। शेयर करने से पहले, बातें शुरू करने से पहले आप लोगों से गुजारिश करूँगा कि मेरे चैनल पे अगर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए, अगर ऑलरेडी सब्सक्राइब कर रहे हैं वीडियो को लाइक कर दीजिए आप सभी लोग, और शेयर करिए दोस्तों में। आप लोगों को सऊदी अरब के जो भी छोटे बड़े न्यूज़ हैं, जो अपडेट्स आपको चाहिए वो इस चैनल पे मिलते रहते हैं। और वीज़ा के रिगार्डिंग, ट्रैवल के रिगार्डिंग, गल्फ़ कंट्री के अपडेट, सब चीज़ इस पर मिलते रहते हैं आपको। तो आप मेरे चैनल से जुड़े रहेंगे, बेल आइकन प्रेस करेंगे, आपको अपडेट्स आते रहेंगे। तो गुजारिश करता हूँ आप लोग मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। फेसबुक पे देख रहे हैं तो पेज को लाइक कर लीजिए, इंस्टाग्राम पे फॉलो करिए। कोई भी सवाल है आप मुझे कमेंट करके पूछ सकते हैं। तो गाइस वीडियो की शुरुआत करते हैं। और सबसे पहले मैं आपको बताना चाहूँगा, एक सऊदी वुमेन को जो है, सऊदी औरत को जो है उसके हस्बैंड के साथ में पकड़ा गया है। सऊदी जो है अरब नेशनलिटी थी, और वो मतलब सऊदी की नेशनलिटी औरत की थी और दूसरे अरब देश की उसके हस्बैंड की थी। उन लोगों ने मनी लॉन्ड्रिंग की ये किया था। तो मनी लॉन्ड्रिंग केस में उनके ऊपर इल्ज़ाम लगा है 63 मिलियन सऊदी रियाल्स का वो लोगों ने मनी लॉन्ड्रिंग किया था। ये पकड़े गए। उनके ऊपर जो जुर्माना लगा है वो 50 मिलियन जो है सऊदी रियाल है, 50 मिलियन सऊदी रियाल का जो है उन लोगों के ऊपर जुर्माना लगा है। 12 साल के लिए उसके हस्बैंड को जेल हो गया है और उसके औरत के साथ में 12 साल के लिए जेल भी, और 50,000 जो मिलियन सॉरी 50 मिलियन जो सऊदी रियाल है वो भी भरना पड़ेगा। दूसरी और बहुत बड़ी अपडेट ये आ रही है कि आप लोगों ने सुना होगा आज के करीबन जो है 8 साल या 7 साल पहले जो मक्का में मस्जिद हरम में जो क्रेन हादसा हुआ था, जो ओवरहेड क्रेन गिरे हुए थे, उसमें कई लोगों की मौत हुई थी। वो अभी तक जांच चल ही रहा था, कोई फैसला नहीं है। उसके लिए जो है सऊदी अरबिया के सुप्रीम कोर्ट ने ओवरटर्न किया है और जो है दोबारा से जो ग्रैंड मॉस्क क्रेन केस था उसको दोबारा से रीट्रायल करने के लिए, मतलब उसको रीट्रायल करने के लिए दोबारा उसकी जांच पड़ताल के लिए कमेटी बैठा दिया है। वो चीज़ें दोबारा से जांच पड़ताल शुरू होगी, रीट्रायल चलेगा उसका, जो मक्का शरीफ में, जो हरम शरीफ में गिरा हुआ था ऊपर से क्रेन, ओवरहेड क्रेन, कई लोगों की मौत हुई थी। उस पर सऊदी गवर्नमेंट ने बहुत लोगों को बहुत सारा खामियाजा दिया, भरा था, लोगों को दिया था। मतलब मेरे ख्याल से बहुत ज़्यादा ज़्यादा पैसे, जो करोड़ों रुपए इंडिया के, तो जो लोग वहाँ पे मरे थे उनको जो है, इंडियन लोग भी मरे थे उसमें, उस हादसे में, उनको भी जो है सऊदी गवर्नमेंट ने कंपनसेशन दिया था। और तीसरी जो सबसे बड़ी न्यूज़ आ रही है वो कहीं ना कहीं जो गैर मुल्की हैं उनके लिए एक जो है दुख की बात हो सकती है, क्योंकि सऊदी गवर्नमेंट ने सऊदीजाइजेशन जो शुरू किया था, जो सऊदी लोगों को काम करने के लिए जो है बैंकिंग सेक्टर में, हर सेक्टर में जो दिया था, उसमें बैंकिंग सेक्टर में जो है 85% जो है, जो फाइनेंस कंपनियां, जो बैंकिंग सेक्टर की कंपनियां, 85% में सऊदी नेशनल जो फीमेल्स हैं वो लोग ऑलरेडी वहाँ पे काम करने के लिए लग चुकी हैं। अब देखिए मेल और फीमेल सब जा रहे हैं उसमें, सब काम कर रहे हैं। और उसमें जो है पहले टोटल जो फाइनेंस कंपनी थी, जो बैंकिंग सेक्टर की कंपनी थी, पूरे सऊदी में जो है 5933 लोग काम करते थे एज पर सऊदी गैजेट। और अब भी जो है उनकी तादाद जो है, जो उसमें सब थे, गैर मुल्की भी थे या सऊदी भी थे। अभी छटनी करने के बाद से सबसे ज़्यादा उसमें 85% जो है इन कंपनीज़ में सऊदी नेशनल में औरत और मर्द जो है हायर कर लिए गए हैं और वो लोग काम कर रहे हैं। तो अभी टोटल काम करने वालों की फाइनेंस सेक्टर में जो तादाद हो गई है वो है 5039, 5039 जो है ये 5933 में से 5039 Saudi national male and female काम करने लगे हैं। तो ये जो है सऊदीजाइजेशन को बढ़ावा दिया जा रहा है। ओमान का भी आपने न्यूज़ सुने थे, वहाँ भी ओमानियों के लिए जो 207 जो प्रोफेशन है वो भी है, उस पर मैं वीडियो बनाऊंगा डिटेल्स में। वैसा यहाँ भी सऊदी में तो बहुत पहले से चल रहा था। तो फाइनेंस सेक्टर में सबसे बड़ा ये चीज़ बोल सकते हैं कि सऊदी गवर्नमेंट की ने जो है अपने लोगों को वहाँ पे कब्जा करा दिया है। मतलब अब वही लोग all to all banking sector में रहेंगे, कोई भी खारजी लोग नहीं रहेंगे। और एक और जो जानकारी आई थी मैंने अपने चैनल पर शेयर किया था पहले, जो अगली जानकारी है वो इसके लिए है कि जो भी इस्टेब्लिशमेंट्स और ये जो मौससा और ये सब लोग हैं अपने आप पास आदमी बुलाते हैं और दूसरी जगह उन लोगों को काम करने के लिए छोड़ देते हैं, या आप खुद आज़ाद वीज़ा समझ के चले जाते हैं, दूसरी जगह काम करते हैं और स्पॉन्सरशिप किसी दूसरे कफिल की रहती है, इस पर जो है फ़ाइन का जो प्रावधान हुआ था वो फ़ाइन के चार्जेस कितने लगेंगे वो गवर्नमेंट ने अनाउंस कर दिया है कि एनी इस्टेब्लिशमेंट, कोई भी इस्टेब्लिशमेंट जो है अपने वर्कर को काम करने के लिए लीगली अलाउ करता है दूसरे वहाँ काम करने के लिए अपने पैसे के लालच में कि मुझे पैसा कुछ मिल जाएगा मैं इसीलिए यह कहूँगा, मुझे कुछ करना नहीं है, अपना इकामा वगैरह रहना सब वो देखेगा, मुझे उल्टा पैसा भी देगा उस लिए, या फिर वो उन लोगों को कुछ हैवी अमाउंट लेके छोड़ देंगे, भाई तुम चलो जाओ करो अपना इकामा बनाओ और करते रहो, या आदमी खुद से काम कर रहा है कहीं और दूसरी जगह भी जॉब लगा लिया वहाँ भी काम कर रहा है पार्ट टाइम में। तो इन लोगों के लिए बहुत ही दुखदाई खबर आई हुई है।
1 लाख रियाल, 1 लाख रियाल का फ़ाइन लगेगा अरबी पे अगर वो जो है दूसरी जगह उसके बंदे काम करते हुए पकड़े जाते हैं तो। और उसका जो रिक्रूटमेंट बैन है, मतलब उसको वीज़ा नहीं दिया जाएगा 5 साल के लिए। 5 साल के लिए सऊदी गवर्नमेंट उस पर्टिकुलर कफील को या पर्टिकुलर कंपनी को वीज़ा नहीं देगी। वो नेमिंग या शेमिंग कैटेगरी में जाएंगे कि भाई आप जो है मतलब एक उनकी कैटेगरी ही बना दी जाएगी, भाई आप इसमें आते हैं अभी 5 साल के लिए आप बैन है, क्योंकि आपने जो है रूल को वायलेट किया, आपके आदमी को दूसरी जगह आपने काम करने भेजा है। और उसके बाद से जेल भी हो सकता है, imprisonment for up to 1 year for the manager of the firm. Firm का जो मैनेजर रहेगा ना, वो मौससा का, कंपनी का, वो और कोई भी रहे, वो मसना का रहे, अगर उसका मैनेजर जो है उस मैनेजर को भी जेल होगा। वो अगर खारजी है, सऊदी है तो जेल तो होगी, उसको जेल में जाना है। अगर वो इंडियन है, पाकिस्तानी, बंगाल, मतलब दूसरे कंट्री का है, सऊदी का नहीं है, वो वहाँ पे मैनेजर है और उसके देख रेख में भाई वो मैनेजर है, वहाँ पे बंदे हायर करके लाए हैं और वो दूसरी जगह काम कर रहे हैं, तो उस आदमी को इमीडिएटली डिपोर्ट किया जाएगा वहाँ से और बैन कर दिया जाएगा, सऊदी वो नहीं जा सकेगा, उसको जो है इमीडिएटली सऊदी से बाहर भेजा जाएगा, डिपोर्ट किया जाएगा, भाई आप जाइए, आप इलीगल एक्टिविटीज़ में इन्वॉल्व थे। कफील को तो है फ़ाइन 1 लाख रियाल का, उसके बाद से उसको 5 साल के लिए जो है कोई भी मतलब जो चाहिए वीज़ा नहीं दिया जाएगा। और अगर उसका मैनेजर अरबी है तो वो जेल जाएगा 1 साल के लिए, 1 साल तक का जेल का प्रावधान है। और अगर इंडियन है तो उसको डिपोर्ट कर दिया जाएगा। तो ये भी बहुत बुरी खबर है। और अगली जो खबर है वो WHO की तरफ से, वो भी बहुत बुरी और डराने वाली खबर है मंकी पॉक्स को लेके। मंकी पॉक्स को WHO ने जो है ग्लोबल इमरजेंसी डिक्लेयर कर दिया है कि ग्लोबल इमरजेंसी जैसा कोरोना डिक्लेयर हुआ था, उसके केस बढ़े थे, वैसे ही इसको भी कर दिया गया है। ये भी काफ़ी ख़तरनाक है और ब्लॉचेस टाइप के बॉडी पे होते हैं। मैं आपको पिक्चर शेयर कर दूंगा, आप देख लीजिएगा। तो ये भी काफ़ी ख़तरनाक है। इसको WHO ने जो है ध्यान में रखते हुए कि काफ़ी तेज़ी से अगर फैलेगा तो बहुत लोगों को जान गंवानी पड़ेगी, तो इसको भी उन्होंने इमरजेंसी, WHO ने इमरजेंसी घोषित कर दिया है मंकी पॉक्स। और एक न्यूज़ आई थी, आप लोग देख रहे होंगे, उसमें जो है जो अगली न्यूज़ है वो बता रहा हूँ कि जो ड्राइवर्स है, जो ड्राइवर लोग काम करते हैं कफील लोगों के पास में या फिर कंपनी में कहीं भी, जो ड्राइवर है उनका ड्रेस कोड सऊदी गवर्नमेंट ने जो है एक फिट कर दिया है कि आप लोगों को इस ड्रेस में रहना है, रिकॉग्नाइज़ किया जाए कि आप लोग ड्राइवर हो। तो जो भी हाउस ड्राइवर या किसी कंपनी के ड्राइवर में जहाँ भी ड्राइवर लोग रहेंगे, खारजी लोग रहें या फिर औरतें रहें, जो भी लोग ड्राइविंग करते हैं, जो ड्राइवर के पोस्ट पे काम करते हैं, उनके लिए ड्रेस कोड जो है ये सऊदी गवर्नमेंट ने ला दिया है, जिसका अप्रूवल कर दिया है टैक्सी जो भी चलाते हैं उनके लिए भी। तो मेल जो ड्राइवर होंगे वो लोग जो है नेशनल ड्रेस या फिर ब्लाउज एंड ट्राउज़र, जो आदमी लोग रहेंगे तो एक ट्राउज़र जो होता है, ट्राउज़र के साथ में ऊपर का एक ब्लाउज़, वो उन लोगों ने कलर कुछ भी ये किया है वो पहन सकते हैं। लॉन्ग स्लीव रहेगा, ग्रे ब्लाउज़ रहेगा और ट्राउज़र रहेगा और ब्लैक कलर का बेल्ट ब्लैक कलर का रहेगा और एक आईडी भी रहेगी। आईडी भी आप लगा के चलिए कि आप जो है ड्राइवर हैं। और इस जैकेट और कोट में जो है ये एक ज़रूरी है ऊपर से एक जैकेट या कोट डालने के लिए। तो ये आदमी लोग के लिए। औरत लोग अगर गाड़ी चला रही हैं तो उनके लिए क्या रहेगा? औरत लोग गाड़ी चलाती है तो उनके लिए अबाया पहनना या ब्लाउज़ और ट्राउज़र उनके लिए भी है, जैकेट और कोट उनके लिए भी है, और नहीं तो अबाया वो लोग जैसा पहनते हैं बुर्का वगैरह वो पहन के रहेंगी। तो ये चीज़ें हो गया। ये डिसीज़न जो है कि किस लिए है कि इम्प्रूव the overall appearance, मतलब ये डिसीजन जो लिया गया है ना कि ये लगे कि हाँ भाई ये ड्राइवर है, इनका सब चीज़ जो है वो कोई सामने से देखे तो पता चल जाए। तो ओवरऑल अपीयरेंस जो होता है जानने के लिए और जल्दी से रिकॉग्नाइज हो जाए कि ये ड्राइवर है, इसके लिए उनके लिए ड्रेस कोड मैंडेटरी किया गया है। और ये भी किया गया कि increase the quality of the provided service, तो जो लोग जिस तरह की उनको सर्विस मिलनी चाहिए उसकी जो सर्विसेज हैं वो भी इम्प्रूव करने के लिए उसमें भी कुछ फ़ायदा हो और इम्प्रूवमेंट वो लोग करें। सऊदी के ये जो देख के कर रहे हैं अरबी लोग हैं, तो उनका फ़ायदा पहुंचाने के लिए एक तरह से कि पहले से ही पता चल जाए कि ये भाई ये चीज़ है। और जो है पब्लिक जो पब्लिक रेगुलेशन वैसी पब्लिक में दिखे तो पहले से पता, मेन जो फोकस है ना अपीयरेंस से ही पता चल जाएगा भाई ये ड्राइवर है, आप लोग समझ लीजिए। और कुछ भी इंक्रीज जो है क्वालिटी वगैरह कुछ इंक्रीज नहीं होने वाली है। बाहर के लोग हाँ ड्राइवर है भाई चलो, बस एक चीज़ एक डिसेंट ही दिखेगी कि हाँ क्वालिटी इंक्रीज करने का मतलब यही होगा कि डिसेंट ही दिखेगी कि हाँ भाई ये ड्राइवर है, और एक प्रोफेशनल वे में वो चीज़ें देखने के लिए ये सब किया गया है कि आप लोग भी अब यूनिफॉर्म पहनेंगे, ये लाजमी कर दिया गया। और अगली जो न्यूज़ है, आपने कुछ दिन पहले हो सकता है सुना होगा या नहीं सुना होगा, सऊदी के जो है young Saudi novelist Ritaj Hussain Al Hazmi, Ritaj Hussain Al Hazmi इनका नाम है, और इनको जो है गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड में, गिनीज बुक वर्ल्ड रिकॉर्ड में इनको शामिल कर लिया गया है world's youngest ever book series writer, मतलब दुनिया की सबसे यंग, सबसे कम उम्र की बुक राइटर, नॉवेल राइटर के तौर पे इनके जो है नाम को गिनीज बुक ऑफ रिकॉर्ड में डाला गया है। गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड में इनका नाम जो है आ गया है। इनका फ़ोटो मैं शेयर कर दूंगा, आप लोग देख लीजिएगा। ये सऊदी नेशनल है, तो ये सऊदी लोगों के लिए काफ़ी गर्व की बात है। और फीमेल एम्पावरमेंट जो बातें बोलते हैं उसके पीछे भी सऊदी भाग रहा है, आप देख सकते हैं, ये भी अच्छी चीज़। और गाइस सबसे आखिरी और अहम जो है एक सवाल पूछा गया था जवाज़ात से कि आपका अगर इकामा जो है वैलिड है कि नहीं है, फिर भी आपको एग्जिट, फाइनल एग्जिट लेटर कब लग जाएगा। तो फाइनल एग्जिट लेटर के लिए जो सवाल पूछा गया था जवाजात ने वो जवाब दिया है कि अगर आप फाइनल एग्जिट जाना चाहते हैं तो आपका जो इकामा है वो वैलिड होना चाहिए जब भी आपका फाइनल एग्जिट लगेगा। तो चाहे छुट्टी हो चाहे फाइनल एग्जिट हो, जब तक इकामा आपका वैलिड नहीं है नहीं लग सकता है। आशा करता हूँ आज की ये जानकारी आप लोगों को अच्छी लगी होगी। Mumbai में आ चुका हूँ, मेरे पेज को सब्सक्राइब करिए, वीडियो को लाइक करिए, और मैं एक सेशन भी चालू करने वाला हूँ, एक अलग जो है Q&A का सेशन होगा, इसमें आप लोग पूरी वीडियो देखिए। लास्ट में ये बता देता हूँ कि मैं Q&A के लिए एक अलग से सेशन चालू करूँगा। संडे के दिन आपके जो सवाल रहेंगे वो सवाल आप जो है मेरे चैनल पे या मेरे फेसबुक पे या मेरे इंस्टाग्राम पे मुझसे पूछेंगे, उस सवाल जो भी सवाल ऐसा लगेगा हाँ ये सवाल लेने लायक है, वो सवाल उनके नाम के साथ में उस पर वीडियो बनेगी और लोगों के सवाल को लिया जाएगा। तो Q&A section चलेगा हर संडे को इंशाल्लाह। तो दुआ करिए मेरा चैनल ऐसे ही आगे बढ़ता रहे और आप लोगों का प्यार मोहब्बत सब मिलता रहे। Thank you guys, thank you for watching.